Hello dear students, welcome back to YB Biology Classes. आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं social Life in Insects. जो इंसेक्ट है उनका सोशल बिहेवियर किस तरीके का है और जो सोलिटरी इंसेक्ट होते हैं, ग्रीगेरियस इंसेक्ट होते हैं, वो क्या होते हैं। इसके अलावा जो सोशल इंसेक्ट है उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ है, कौन-कौन से ऑर्डर हैं इंसेक्टा के जो कि सोशल बिहेवियर शो करेंगे, और किस तरीके से जो evolution हुआ सोशल हैबिटेट का कि कैसे सोलिटरी से सोशल लाइफ की ओर इंसेक्ट गए, और जो ग्रेडेशन है सोशल बिहेवियर का कि पहले सोलिटरी थे, फिर सब सोशल हुए, फिर ट्रूली सोशल इंसेक्ट बने, ये सारा पढ़ेंगे। क्या क्या करेक्टरिस्टिक होती है सोशल इंसेक्ट की, इन सब करेक्टरिस्टिक को हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं with the social behaviour. Social behaviour क्या होता है, इसकी डेफिनेशन क्या होती है कि हम अभी पढ़ने वाले हैं social Life in Insects. तो जो सोशल लाइफ है, सोशल बिहेवियर है, वो क्या चीज़ है, पहले हम उसकी बात करते हैं कि किसी भी टाइप का interaction between two और मोर इंडिविजुअल, कि दो या दो से ज़्यादा इंडिविजुअल के बीच में कोई भी टाइप का इंटरेक्शन है वो सोशल बिहेवियर में आएगा। Usually social relationship implies interaction among member of same species. कि जनरली ऐसा देखा गया है कि जो सोशल बिहेवियर है, जो सोशल रिलेशनशिप है, वो सेम स्पीसीज के मेंबर में देखने को मिलती है, सेम स्पीसीज के मेंबर में इंटरेक्शन होता है। Mere presence of more than one individual doesn't mean that behaviour is social. और इसका ये भी मतलब नहीं है कि जैसे एक या एक से ज़्यादा इंडिविजुअल हैं, जैसे दो या तीन इंडिविजुअल है या ज़्यादा भी हैं, वो आपस में कोई बात ही नहीं कर रहे, वो आपस में कोई इंटरेक्शन ही नहीं कर रहे और हम ये कह दें कि वो सोशल है, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रेजेंस होना ही सोशल नहीं होता। सोशल बिहेवियर के लिए आपस में इंटरेक्शन भी ज़रूरी है। तो सिर्फ प्रेजेंस का मतलब ये नहीं होता कि सोशल बिहेवियर शो किया जा रहा है, नहीं, वहाँ पर अगर कोई इंडिविजुअल दो प्रेजेंट है तो उनके बीच में आपस में इंटरेक्शन भी होना चाहिए। Various type of association occur among insect. तो कौन-कौन से टाइप के एसोसिएशन है? एक तो सोलिटरी इंसेक्ट होते हैं कि जो अकेले रहना पसंद करते हैं। जब इंडिविजुअल मोस्टली इंडिपेंडेंट हो, when each individual is more और लेस इंडिपेंडेंट, और वो अकेला ही खाना खाता हो। दो अपोजिट सेक्स साथ में आते हैं सिर्फ मेटिंग के टाइम पे, मेटिंग के टाइम के अलावा अपोजिट सेक्स साथ में नहीं आते। तो जो इंडिविजुअल हैं किसी भी, अ, सोसाइटी के, अगर वो इंडिपेंडेंट है और वो एक दूसरे से अलग-अलग रह रहे तो उन्हें हम सोसाइटी नहीं कहेंगे, उन्हें हम सोलिटरी इंसेक्ट कहेंगे।
यहाँ पर जो फीमेल है वो एग ले करेगी, डाई मतलब मर जाएगी और ऑफस्प्रिंग की देखभाल करने वाला कोई नहीं होता। कि जो इंसेक्ट है वो एग ले करेंगे और वहाँ से चले जाएँगे, या तो उनकी मौत हो जाएगी या फिर वो वहाँ से चले जाएँगे और जो ऑफस्प्रिंग है उन पे ध्यान देने वाला कोई नहीं होता, उनकी लुक आफ्टर करने वाला, देखभाल करने वाला कोई नहीं होता। तो ये करेक्टरिस्टिक है सॉलिटरी इंसेक्ट की। देन हम बात करें ग्रीगेरियस इंसेक्ट की, तो जो ग्रीगेरियस इंसेक्ट है वो क्या है कि वो सिर्फ झुंड में रहते हैं, कि कुछ सर्टेन कंडीशन है, कुछ ज़रूरतें हैं उनकी, उनकी वजह से वो सिर्फ एक कॉमन सोर्स को यूटिलाइज करेंगे, वो ट्रूली सोशल उन्हें हम नहीं बोल सकते। डेंस बट टेम्पररी पॉपुलेशन, हमने क्या कहा कि ये टेम्पररी पॉपुलेशन है या एग्रीगेशन है in response to physical environment या फिर टेम्परेचर। कि एक एग्जांपल दिया है फिजिकल एनवायरनमेंट का कि टेम्परेचर की वजह से भी जो इंसेक्ट है वो आपस में टेम्परेरी एसोसिएशन कर गया, जैसे कि बहुत ज़्यादा ठंड है तो जो इंसेक्ट है वो आपस में एक दूसरे के ऊपर क्लिंगिंग मतलब एक दूसरे के ऊपर चिपक के बैठ गए। तो ये भी एक ग्रीगेरियस इंसेक्ट की प्रॉपर्टी है कि वो सिर्फ थोड़े से टाइम के लिए टेम्पररी एग्रीगेशन हुआ है उनका in response to any physical environmental change. और या फिर वो क्या करते हो कि शेयर करते हो सर्टेन कॉमन नीड्स और ट्रैक्ट्स को, कि वो उनकी कुछ कॉमन नीड्स हैं, उन नीड की वजह से वो साथ में आए हैं। जैसे कि रात के टाइम पे लाइट, लाइट जब हम रात को ऑन करते हैं तो जो बारिश वाला सीज़न होता है, गर्मी वाला सीज़न होता है, तो बहुत सारे इंसेक्ट उस लाइट के चारों ओर आ जाते हैं। तो उन्हें हम उनकी सोसाइटी नहीं कहेंगे, हम क्या कहेंगे कि ये टेम्प्रेरी एग्रीगेशन है इन इंसेक्ट का, लाइट ऑफ करते ही वो सारे कीड़े वहाँ से भाग जाएँगे। High humidity under low cause aggregation of wood lice, कि हाई ह्यूमिडिटी की वजह से भी जो वुड लाइस हैं वो एक दूसरे के पास आती हैं। देन हाइबरनेशन के ड्यूरिंग जो लेडी बर्ड बीटल है वो असेंबल होंगी फॉर हाइबरनेशन, और जो लोकस्ट है, मे फ्लाई है, वो ह्यूज स्वार्मिंग के लिए एक साथ आते हैं। लेकिन इनमें से हम किसी भी ग्रुप को सोशली, स्ट्रिक्टली सोशल नहीं कहेंगे। जो ग्रीगेरियस है वो एक टेम्पररी हैबिट है। जो ग्रीगेरियस बीइंग्स हैं उनका evolution ऑफ सोशल बिहेवियर से कोई लेना देना नहीं है, nothing to do with evolution of social behaviour among insect. और जो हैबिट है इनकी टेम्पररी हैबिट है, doesn't involve any association of parent and offspring. की जो ग्रीगेरियस एसोसिएशन है, जो ग्रीगेरियस इंसेक्ट है जिनके अंदर टेम्पररी एसोसिएशन होता है, टेम्पररी हैबिट है ये, इसका ना तो evolution of social इंटरेक्शन से कुछ लेना देना है इंसेक्ट के अंदर, और ना ही इसका एसोसिएशन है कि पेरेंट का ऑफस्प्रिंग से, ऑफस्प्रिंग का पेरेंट से, ऐसा यहाँ पर कोई एसोसिएशन नहीं है।
Then we comes to social insect. Social insect क्या है? Insect of a given species that live together, कि एक स्पीसीज के इंसेक्ट जो कि आपस में एक दूसरे के साथ रहते हैं एक ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप या फिर कॉलोनी में, उन्हें हम क्या कहेंगे? सोशल इंसेक्ट कहेंगे। कि इंसेक्ट सेम स्पीसीज के इंसेक्ट का ऐसा ग्रुप जो कि साथ रहता हो, कॉलोनी बना के रहता हो और एक कि किसी ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप में रहता हो, उन्हें हम क्या कहते हैं? सोशल इंसेक्ट कहते हैं। बहुत सारे इंडिविजुअल हैं जो कि साथ रहेंगे एक इंटीग्रेटेड मैनर में, और हर एक इंडिविजुअल है वो एक दूसरे के वेलफेयर के लिए, अपनी सोसाइटी के वेलफेयर के लिए अपना अपना कंट्रीब्यूशन देगा। तो ऐसा होता है सोशल इंसेक्ट्स के अंदर कि जैसे हमारी सोसाइटी में सबके अपने अपने काम हैं और हम एक दूसरे के भलाई के लिए अपने अपना अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं, तो इसी तरीके से जो इंसेक्ट की सोसाइटी है उसके अंदर सारे इंडिविजुअल एक साथ रहेंगे और वो एक दूसरे की भलाई के लिए, एक दूसरे की हेल्प के लिए अपना अपना कंट्रीब्यूशन देंगे। अब कौन-कौन से ऑर्डर हैं सोशल इंसेक्ट के, कि इंसेक्टा के कौन से ऑर्डर हैं जो कि ट्रूली सोशल बिहेवियर को शो करते हैं। तो मेनली सात ऑर्डर हैं यहाँ पर। ये इसकी ऐसे शॉर्ट फॉर्म है होप सी I D से याद करेंगे, यहाँ से H O P E C I D. तो Orthoptera, Orthoptera, Dermaptera, Isoptera, Embioptera, Psocoptera, Coleoptera and Hymenoptera. तो यहाँ जो ऑर्थोप्टेरा है उसके अंदर एग्जाम्पल हम कॉकरोच, डर्मेप्टेरा के अंदर earwig, Isoptera termite, Embioptera web spinner, Psocoptera booklice, Coleoptera beetles, Hymenoptera bees. तो इन ऑर्डर और इनके एग्जाम्पल हमें याद करने हैं कि कौन-कौन से सोशल इंसेक्ट हैं। Then हम बात करें evolution of सोशल हैबिट की, कि जो सोशल हैबिट है उसका evolution कैसे हुआ है। तो जितने भी ओल्डेस्ट और हाईली डेवलप्ड society है एनिमल किंगडम के अंदर, वो इंसेक्टा की है। कि अभी तक जितनी भी हम बात करें हमारे evolution की, जितना भी अभी तक जित एनिमल किंगडम है, तो एनिमल किंगडम के जितने भी एनिमल्स हैं, सबसे अगर हम देखें कि सबसे पुराना जो सबसे पहले society की फॉर्मेशन होने लगी थी, सबसे हाईली डेवलप्ड societies हैं, जो सबसे पुरानी societies हैं, वो इंसेक्टा के अंदर हमें देखने को मिलती हैं। और अगर हम 300 मिलियन ईयर एगो की भी बात करें तो ये society उस टाइम भी एग्जिस्टेंस में थी इंसेक्टा के अंदर। Social habit has arisen independently in several order of insect, कि जो अलग-अलग ऑर्डर ऑफ इंसेक्ट, अभी हमने सात ऑर्डर की बात की है, तो इन सात ऑर्डर के अंदर इंडिपेंडेंट ओरिजिन हुआ है society का, कि यूँ नहीं है कि एक जो ऑर्डर है उसके अंदर जो society की और फॉर्मेशन है वो दूसरे पे डिपेंडेंट है, दूसरे से रिलेटेड है, नहीं, सबके अंदर अपना इंडिपेंडेंट ओरिजिन हुआ है। Then जो सोलिटरी इंसेक्ट है उनका ट्रांजिशन हुआ है सोशल लाइफ में। सोलिटरी इंसेक्ट है उनकी लाइफ काफ़ी छोटी होती है और जो सोशल लाइफ वाले हैं उनकी जो लाइफ है वो काफ़ी लंबी चलती है, पेरेंटल लाइफ काफ़ी लंबी होती है और यहाँ पर हमें पेरेंटल केयर देखने को मिलती है। इनिशियली तो जो प्रोजेनी है वो पेरेंट्स पे डिपेंड करती है और बाद में एज होने के बाद में जो पेरेंट्स है वो प्रोजेनी के ऊपर डिपेंड करते हैं सोशल लाइफ के अंदर। Then हम बात करें ग्रेडेशन ऑफ सोशल बिहेवियर कि जो सोशल बिहेवियर है उसका कैसे हम उसे ग्रेड ग्रेडेशन करते हैं, मतलब कि कैसे इसका जो evolution हुआ है वो कैसे किस मैनर में हुआ। तो जो सोलिटरी है, सोलिटरी से बने सब सोशल और सब सोशल से बने ट्रू सोशल इंसेक्ट। सोलिटरी जैसे हम बात करें मॉस्किटो है, ड्रैगन फ्लाई है, ये सोलिटरी हैं। तो ये सोलिटरी है, मॉस्किटो, ड्रैगन फ्लाई, ये क्या करेंगे कि कहीं भी अपने एग्स को ड्रॉप कर देंगे और फिर वो चले जाते हैं वहाँ से। एग के बारे में केयर करना उनका कोई बिजनेस नहीं है। बटरफ्लाइज एंड जो फ्लैश फ्लाइज हैं वो क्या करेंगी, अपने एग को ले करेंगी ऐसी जगह पे जहाँ पर जो यंग वन है जब एग से बाहर निकलेगा तो उसे सूटेबल फूड मिल सके। डिगर वास्प है वो क्या करता है कि गड्ढा खोदता है, एक होल को डिग करेगा और वहाँ पर फूड रख के जाएगा। और जो पैरालाइज्ड कैटरपिलर हैं, स्पाइडर्स है, वो क्या करेंगे, एग ले करेंगे, एंट्रेंस को सील कर देंगे और वहाँ से चले जाएँगे। लेकिन कभी भी वहाँ से मतलब वापस नहीं आएँगे, मुड़ के नहीं देखेंगे कि उनके ऑफस्प्रिंग क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, मरे भी हैं या जिंदा हैं। तो ये है अबाउट सोलिटरी इंसेक्ट्स की जो सोलिटरी इंसेक्ट है वो अकेले रहेंगे, इंडिपेंडेंट रहेंगे। ये इनके एग्जाम्पल है dragon fly, mosquito fly, mosquito, butterfly, flash fly और डिगर वास्प का। इसके अलावा ये स्पाइडर का ये एग्जाम्पल है कि ये एग ले करेंगे और अपना काम करने निकल जाएँगे। ये बाकी कुछ भी नहीं देखते कि जो एग से यंग वन निकले हैं वो क्या कर रहे हैं, कैसे हैं, उन्हें खाना मिल रहा है या नहीं मिल रहा। जो सब सोशल इंसेक्ट हैं वो एक फर्दर स्टेप सोशल लाइफ की और सोशल हैबिट की ओर दिखाते हैं। ये मास ऑफ फूड को अपने जो एग्स हैं उनके पास छोड़ के जाएँगे और जो नेस्ट है और यंग वन है उनकी रक्षा भी करते हैं, उनकी प्रोटेक्शन भी करते हैं, उन्हें गार्ड भी करते हैं। जैसे डंग बीटल है, डंग बीटल के अंदर जो मेल है वो तो अपने बरों को गार्ड करेगा, अपने बिल को गार्ड करेगा, और जो फीमेल है वो रोल करके बॉल बनाएगी डंग की और डंग को कलेक्ट करने का काम करेगी, फिर इसे अपने बरों के अंदर रखेगी, फिर एग ले करेगी। एग ले करने के बाद जब हैचिंग होगी तो दोनों मेल और फीमेल वहाँ से चले जाएँगे। तो जो हैचिंग के टाइम तक यहाँ पर मेल और फीमेल टेक केयर करते हैं अपने जो एग्स है उनकी, और उसके बाद वहाँ से चले जाएँगे। जो फीमेल ईयरविग है वो गार्ड करती है अपने एग्स को और उसके बाद में यंग वन को भी वो गार्ड करेगी। कि जो डंग बीटल है उसमें मेल और फीमेल अपना अपना काम करेंगे, जैसे ही हैचिंग होगी वो वहाँ से चले जाएँगे। लेकिन जो फीमेल ईयरविग है वो अपने एग्स की भी प्रोटेक्शन करेगी और जो नए यंग वन हैं उनको भी गार्ड करेगी। Then जो सोशल इंसेक्ट है, ट्रूली सोशल इंसेक्ट है, जो ट्रूली सोशल इंसेक्ट है, only a few insect species have been able to develop social habit completely. कि कुछ ही ऐसे इंसेक्ट की स्पीसीज हैं जो कि पूरे तरीके से सोशल लाइफ को अडेप्ट कर पाई हैं। जो पेरेंट्स हैं वो खाना कलेक्ट करेंगे कंटिन्यूअसली, फोरेज करेंगे फॉर फूड के लिए, और उनकी जो लाइफ स्पैन है वो लंबा होगा, वो एसोसिएशन में आएँगे और उनकी जो बहुत सारी जनरेशन है, जो जैसे एक पेरेंट है उसने नेक्स्ट जनरेशन को पैदा किया, फिर वो नेक्स्ट वाली नेक्स्ट को करेगी, और इस तरीके से, और जो पेरेंट्स हैं वो भी बार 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 प्रोजेनी को प्रोड्यूस करेंगे, तो जो उनकी लाइफ है वो बढ़ बढ़ेगी और वो एसोसिएशन में आएँगे बहुत सारी जनरेशन के साथ में। जो उनकी प्रोजेनी है उनकी काफ़ी जनरेशन के साथ में वो एसोसिएशन में आएँगे, और जो यंग वंस हैं वो कोऑपरेट करते हैं नेक्स्ट जनरेशन की टेक केयर करने में। और most highly developed and complex societies किसकी हैं? टर्माइट्स की हैं, एंट्स की हैं, बीज की एंड वास्प की हैं। तो जो ट्रू सोशल बिहेवियर है उसमें हमने क्या पढ़ा कि जो पेरेंट्स हैं उनकी लाइफ स्पैन है वो बढ़ेगा, और जो कुछ ही इंसेक्ट की स्पीसीज़ हैं वो ट्रूली सोशल बिहेवियर को शो करती हैं, और जो सबसे हाईली डेवलप्ड कॉम्प्लेक्स society है वो किसकी है? टर्माइट्स की है, एंट्स की है, बीज की है और वास्प की है। इसके अलावा जो ऑफस्प्रिंग है वो अगली जैसे पेरेंट है वो बहुत सारी जनरेशन के ऑफस्प्रिंग के साथ रहेगा, और जो यंग वन है वो नेक्स्ट जनरेशन की ऑफस्प्रिंग को पालने में हेल्प करते हैं। अब करेक्टरिस्टिक क्या है सोशल इंसेक्ट की? सोशल इंसेक्ट के जो कॉलोनीज़ हैं, लार्ज पॉपुलेशन कॉलोनीज़ होती हैं, इनका जो नेस्ट होता है इलेबरेट नेस्ट होता है, नेस्ट के अंदर एक्स्ट्रा पॉपुलेशन भी प्रेजेंट होती है, पॉलीमॉर्फिज्म कास्ट सिस्टम प्रेजेंट होता है यहाँ पर, और जो कॉलोनी है वो कोहेसिवनेस की प्रॉपर्टी शो करती है, पेरेंटल केयर शो की जाती है। इसके अलावा mass provisioning and progressive provisioning of food यहाँ देखने को मिलता है, ट्रोफोलेक्सिस देखने को मिलता है, swarming, protective devices and communication. तो एक एक करके हम इन सब के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए वाप उल्टे से स्टार्ट करते हैं। कम्युनिकेशन की बात करें तो दोनों सोशल और नॉन सोशल इंसेक्ट दोनों ही कम्युनिकेशन के लिए सिग्नल्स का यूज़ करते हैं। वो केमिकल सिग्नल भी हो सकते हैं, वो टेक्टाइल टच वाले सिग्नल भी हो सकते हैं, वो विजुअल सिग्नल भी हो सकते हैं, और वो ऑडिटरी कि कोई बोल के सुन, जैसे कोई बोल रहा है तो उसे सुन के सिग्नल को रिसीव किया जाए। विजुअल जैसे कि हनी बी का डांस है, टेक्टाइल टच से, केमिकल की फेरोमोन से। केमिकल में हम बात करेंगे फेरोमोन्स की। फेरोमोन्स का यूज़ किया जाता है कम्युनिकेशन के लिए। जो फेरोमोन्स हैं वो एक्सोक्राइन ग्लैंड के सिक्रीशन है, और जो एंट्स हैं, चींटियां हैं, वो फेरोमोन को रिलीज़ करती हैं। जैसे हमने चींटियां देखी हैं, वो ऐसे लाइन में ही चलेंगी, वो ऐसे भटकती नहीं है। एक चींटी आगे चलेगी, उसके पीछे सारी चींटी चलेंगी। तो जो ये ट्रेल बनी है, ये ट्रेल किसकी वजह से बनती है? फेरोमोन की वजह से बनती है कि जो आगे चलने वाली चींटी है वो फेरोमोन को रिलीज़ करती चलेगी और जो पीछे वाली है उसे फॉलो करेंगी। तो ये एंट्स के अंदर ट्रेल मार्किंग के लिए फेरोमोन का यूज़ किया जाता है। Then pheromone में सेक्स अट्रैक्टेंट भी आते हैं और क्वीन सब्सटेंस भी आते हैं कि दूसरे अपोजिट सेक्स को अट्रैक्ट करने के लिए भी फेरोमोन्स को रिलीज़ किया जाता है। और जो क्वीन सब्सटेंस है, क्वीन सब्सटेंस को रिलीज़ करती है क्वीन। क्वीन की जो मैंडिबुलेट ग्लैंड्स हैं वो क्वीन सब्सटेंस को प्रोड्यूस करेंगी। और इस क्वीन सब्सटेंस का काम क्या है? ये कास्ट को डिटरमाइन करने के काम आता है, स्वार्मिंग के काम आता है, और ये कंट्रोल करता है जो वर्कर है उनके नरिशिंग बिहेवियर को। और जो क्वीन सब्सटेंस है इसकी वजह से ही दूसरी क्वीन नहीं बन पाती, क्योंकि ये जो क्वीन सब्सटेंस है ये वर्कर्स के जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उनकी फंक्शनिंग नहीं होने देता, उन्हें गैमेट्स नहीं बनाने देगा, उन्हें स्टीराइल रखेगा। तो ये वर्कर्स के नरिशिंग बिहेवियर को कंट्रोल करेगा, कास्ट को डिटरमाइन करेगा और स्वार्मिंग में हेल्प करेगा। जो बी लैंग्वेज है वो सबसे ज़्यादा रिवीलिंग मेथड है कम्युनिकेशन का। और बीज के अंदर जैसे टेल वैगिंग डांस है, राउंड डांस है, तो ये भी कम्युनिकेशन का एक तरीका है कि अगर जो फूड का सोर्स है वो 50 मीटर के अंदर है या 50 मीटर के बाहर है तो अलग-अलग तरीके का डांस किया जाएगा और उस डांस के पैटर्न को देख कर जो दूसरे मेंबर हैं इनकी society के, वो दूसरे मेंबर पहचान लेते हैं कि जो फूड का सोर्स है वो कितनी दूर पे है और वो उसके अकॉर्डिंग ही अपने वहाँ से निकलने की, हाइव से निकलने की तैयारी करते हैं। Then protective devices की अगर हम बात करें तो जो प्रोटेक्टिव डिवाइसेस हैं कि खुद की society को प्रोटेक्ट करने के लिए इंसेक्ट के पास बहुत सारे डिवाइस होते हैं। जैसे हनी बी के अंदर, एंट के अंदर स्टिंग जो हमें काटती हैं, जो डंक लगता है स्टिंग, वो उनका एक प्रोटेक्टिव डिवाइस है जॉज, कि जो स्टिंगलेस बीज हैं वो अपने जो के थ्रू बाइट करेंगी और जो एंट्स हैं, टर्माइट्स हैं, उनके जो सोल्जर्स हैं, जैसे हमें चींटी काटती है तो वो अपने जो के थ्रू काटती है। और जो जॉज के थ्रू ये क्या करते हैं कि अपने एनिमीज़ को अपने से दूर रखते हैं, कि इन प्रोटेक्टिव डिवाइसेस की वजह से अपने एनिमीज़ को दूर रखेंगे। काफ़ी टाइम क्या होता है कि कुछ गार्ड पोस्ट किए जाते हैं कुछ कुछ जगह पे, सर्टेन प्लेसेस पे, नेस्ट के चारों ओर, नेस्ट के पास में, और ये गार्ड है ये प्रोटेक्ट करते हैं नेस्ट को इंट्रोड्यूस इंट्रूडर्स के अटैक से, कि जो आउटसाइडर हैं उनके अटैक से गार्ड अपने नेस्ट को प्रोटेक्ट करने का काम करेंगे। और जो नेस्ट है वो बनाया भी ऐसी जगह जाता है जहाँ पर प्रोटेक्टेड लोकेलिटीज़ हो, कि ऐसी जगह देख के जहाँ पर प्रोटेक्शन हो, तो प्रोटेक्टेड जगह पे नेस्ट बनाया जाएगा और नेस्ट को गार्ड करने के लिए बहुत सारे गार्ड रखे जाएँगे और वो बाहर से आने वाले आउटसाइडर को नेस्ट के अंदर एंटर नहीं होने देंगे। Then हम बात करें अगली प्रॉपर्टी की, स्वार्मिंग की। तो स्वार्मिंग क्या होता है कि ग्रुप के अंदर मूवमेंट, कि जैसे हम देखते हैं कि बहुत सारी मधुमक्खियाँ एक साथ निकलती हैं तो उनका जो ग्रुप होता है उसको हम स्वार्मिंग बोलते हैं, कि जो मूवमेंट इन ग्रुप, कि बहुत सारी मक्खियाँ, मधुमक्खियाँ अगर फूड कलेक्ट करने जा रही हैं तो वो एक साथ जा रही हैं, माइग्रेशन कर रही हैं तो एक साथ कर रही हैं, मेटिंग के लिए न्यूप्चल फ्लाइट या मैरिज फ्लाइट पर जो क्वीन भी है वो बहुत सारे ड्रोन के साथ एक साथ निकलती है। तो ये जो ग्रुप में एक साथ निकलते हैं इसको हम क्या बोलते हैं, स्वार्मिंग बोलते हैं। किस किस पर्पज के लिए, फीडिंग के लिए जा सकते हैं, मेटिंग के लिए जो न्यूप्चल फ्लाइट है, मैरिज फ्लाइट है, माइग्रेशन के लिए जा सकते हैं। जैसे हम हनी बी की बात करें तो जो हनी बीज के अंदर है कॉलोनी एक जगह से दूसरी जगह जो प्रोपोगेट करती है, अपनी जगह बदलती है, तो उसे स्वार्मिंग बोलते हैं। या फिर जब पुरानी क्वीन है उसे धक्के मार के बाहर निकाल दिया जाता है तो उसे हर एक पुरानी क्वीन को थोड़े से वर्कर दे के जब कॉलोनी से बाहर निकाला जाएगा तो जब वो अपनी नई कॉलोनी बनाने के लिए बाहर निकलेगी उसे हम स्वार्मिंग बोलते हैं। कि हर एक स्वार्म है उसके अंदर ओल्ड क्वीन और बहुत सारे वर्कर होंगे ताकि वो अपनी नई कॉलोनी को बना सकें। सी जी बटलर ने 1961 में ये देखा था कि जो क्वीन बी है वो रिलीज़ करती है एक सब्सटेंस को जिसे क्वीन सब्सटेंस बोला जाता है अपनी मैंडिबुलर ग्लैंड से, और ये सब्सटेंस डिस्ट्रीब्यूट होता है वर्कर टू वर्कर, और ये वर्कर को क्वीन बनने से रोकता है। स्वार्मिंग में come in a over crowded colony की स्वार्मिंग कब हो सकती है? जब जो कॉलोनी है वो ज़्यादा ही ओवर क्राउडेड हो गई हो और ये सब्सटेंस है इसका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ना हो पा रहा हो सभी वर्कर में, तो यहाँ पर जिस जो प्यूपा है उसे अगर अपने इनिशियल स्टेज में ये क्वीन सब्सटेंस नहीं मिलता तो वो वर्कर बनने की जगह वो क्वीन बन जाएगा। और जैसे ही दूसरी क्वीन बनेगी, यंग क्वीन बनेगी, तो जो यंग क्वीन होती है उसमें ज़्यादा पोटेंशियल होता है। तो क्या किया जाएगा कि जो यंग क्वीन बनेगी वो क्वीन सब्सटेंस को रिलीज़ करेगी और वो बाकी वर्कर को ओल्ड क्वीन को मारने के लिए या फिर ओल्ड क्वीन को कुछ वर्कर देके और अपने भी हाइव से धक्के मार के बाहर निकाल देगी। तो जो क्वीन सब्सटेंस है वो वर्कर्स को क्वीन बनने से रोकने के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है और इसका डिस्ट्रीब्यूशन हर एक वर्कर के पास इसका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए और अगर इसका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता है तो जो वर्कर है वो क्वीन में कन्वर्ट हो जाएगा। Then next property की हम बात करें ट्रोफोलेक्सिस की। ट्रोफोलेक्सिस क्या होता है कि एक कि एक से ज़्यादा इंसेक्ट के बीच में फूड का exchange, exchange of food between one and another insect, कि एक या एक से जैसे एक इंसेक्ट है वो दूसरे इंसेक्ट को अपना फूड दे रहा है, तो इन दोनों के बीच में जो इंसेक्ट के बीच में जो एक्सचेंज हुआ फूड को, उस प्रॉपर्टी को हम क्या नाम देते हैं? ट्रोफोलेक्सिस नाम देते हैं। Ants and termite feed one another mouth to mouth, young exchange food with adult. की जो एंट्स हैं, टर्माइट्स हैं, वो एक दूसरे को माउथ टू माउथ खाना देती हैं और जो यंग वन है वो अडल्ट के साथ अपना फूड है वो एक्सचेंज करते हैं। कुछ आंट हैं वो बीटल को, कोकिड्स को, एफिड्स को फीड करवाती हैं। बदले में जो जैसे एफिड्स का हम देखें तो एफिड्स को बोला जाता है एंट काउ। तो जो एंट आंट एंट है वो क्या करेगी, एफिड्स को पालेगी। एफिड्स प्लांट का सैप लेगा और वो उस प्लांट के सैप को बहुत ज़्यादा अमाउंट में अपने फिकल मटेरियल के थ्रू हनी ड्यू बना के निकालता है और जो ये हनी ड्यू है इन्हें जो ये एंट्स हैं वो यूज़ करती हैं। Then हम टर्माइट की बात करें तो जो टर्माइट है उनके अंदर जो ट्रोफोलेक्सिस है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है पूरी सोसाइटी के पूरे जो उनका टर्माइट का ग्रुप है उसकी कास्ट को डिटरमाइन करने के लिए और उसके रेगुलेशन के लिए। जैसे जो टर्माइट्स हैं वो रिलीज़ करती हैं act hormone. जो रिप्रोडक्टिव टर्माइट हैं और जो सोल्जर्स हैं वो एक्टो हार्मोन को रिलीज़ करेंगे। ये जो एक्टो हार्मोन है ये एक इनहिबिटरी सब्सटेंस है। जब म्यूचुअल फीडिंग की जाएगी कि वन टू वन फीडिंग की जाएगी तो उस ड्यूरेशन में जो एक्टो हार्मोन है वो पास ऑन किया जाता है निम्फ को। और निम्फ को जैसे जो सोल्जर है अगर वो निम्फ को फीड करवा रहा है, अपना जो एक्ट एक्टो हार्मोन है वो उसे फीड करवा रहा है, तो जो सेक्स उसे फीड करवाएगा ये या जो कास्ट उसे फीड करवाएगी वो निम्फ उस कास्ट के अंदर कन्वर्ट नहीं होगा। Prevent them from developing into individual of same caste. जैसे जो सोल्जर है वो नीम्फ को फीड करवाएगा तो जो नीम्फ है वो सोल्जर नहीं बनेगा। कोई दूस, दूसरी कास्ट का मेंबर है वो उसे फीड करवाएगा तो वो उस का उस कास्ट का मेंबर नहीं बनेगा जो उसे फीड करवा रहा है। इसकी वजह से जो नंबर है कास्ट के, जो इंडिविजुअल के नंबर हैं वो अपनी बाउंड्रीज में रहेंगे। लेकिन कुछ अनडिफ्रेंशिएटेड निम्फ हैं वो इस इन्फ्लुएंस में नहीं आते, उन्हें ट्रोफोलेक्सिस अच्छे से उन्हें मतलब जो ये फीडिंग वाला जो म्यूचुअल फीडिंग है उनके पास नहीं पहुंच पाती और वो सेम कास्ट के एडिशनल मेंबर बन जाते हैं। जैसे कोई कोई निम्फ है उसे वर्कर ने फीड नहीं करवाया तो एक्टो हार्मोन उसके पास गया ही नहीं तो वो वर्कर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जो सेम कास्ट के मेंबर हैं उनके नंबर इस तरीके से यहाँ पर बढ़ते भी हैं कि जो अनडिफ्रेंशिएटेड निम्फ है अगर उसके पास एक्टो हार्मोन नहीं पहुँचता तो इस वजह से जो नंबर हैं सेम कास्ट के जो नंबर हैं वो इंक्रीज होते हैं society के अंदर। Then हम बात करें प्रोग्रेसिव प्रोविजनिंग ऑफ फूड। अब ये दो चीज़ें होती है, mass provisioning of food and progressive provisioning of food. ये चीज़ क्या है कि जो स्टिंगलेस बी हैं और जो पोटर वास्प है ये अपने एग को ले करेंगे, सिंगली भी ले कर सकते हैं और ये छोटे-छोटे के ग्रुप में भी ले कर सकते हैं एग को। कौन? Potter wasp and stingless bee. और ये अपने जो एग्स हैं वहाँ पर उन्हें सफिशिएंट अमाउंट ऑफ फूड को प्रोवाइड करवाते हैं and provide sufficient mass of food at the same time for complete development of larva which hatch out from egg. और ये क्या करेंगे, जहाँ पर एग ले करेंगे, एग ले करते ही वहाँ पर सरप्लस अमाउंट ऑफ फूड को प्रोवाइड करवाएंगे ताकि एग से जब हैच आउट होके लार्वा बाहर निकले, जो यंग वन है वो बाहर निकले तो उसका कंप्लीट डेवलपमेंट उस फूड से हो सके और वो जब तक अडल्ट नहीं बनता तब तक उस फूड के ऊपर डिपेंडेंट होगा। तो इसको हम बोलते हैं मास प्रोविजनिंग ऑफ फूड। लेकिन जो ट्रू social society है जैसे कि बीज है, वास्प है, एंट है, टर्माइट है, वो अपने यंग वन को एक्सटेंसिवली और continuously day to day feed करती हैं जब तक कि वो मेटामॉर्फोसिस करके एडल्ट में कन्वर्ट नहीं हो जाता। इसको हम क्या बोलते हैं? Progressive provisioning. मास प्रोविजनिंग में एग ले किया, वहाँ पर बहुत सारा खाना रख दिया कि यंग वन निकलेगा वो खाता रहेगा, अडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन प्रोग्रेसिव प्रोविजनिंग क्या होती है?
कि एग को भी नरिश करेंगे, उसके बाद एग से जो यंग वन निकला उसे भी, और जितनी भी डेवलपमेंटल स्टेज आती है जब तक अडल्ट नहीं बनता, वो खुद काम करने नहीं लगता, तब तक उसे day to day continuously nourish किया जाता है और इसको हम बोलते हैं progressive provisioning of food. Then जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है वो है पेरेंटल केयर की। पेरेंटल केयर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो पेरेंटल केयर है मतलब कि जो यंग वंस हैं उनकी केयर करना, ये parental care basis for family relationship क्या होते हैं कि जो फैमिली रिलेशनशिप में खाना प्रोवाइड किया जाता है, यंग वन की डिफेंस की जाती है और शेल्टर प्रोवाइड किया जाता है, रहने के लिए जगह दी जाती है। तो यंग वन को जगह देना, उसे खाना देना, उसकी केयर करना, उसकी डिफेंस करना, उसे साफ रखना, उन्हें टाइम टू टाइम फूड देते रहना और अपने जो एग्स हैं उन्हें अच्छे से चैम्बर में रखना, तो ये सारी बेसिस हैं एक अच्छी फैमिली के रिलेशनशिप बनाने की, ये बेसिस है सब। तो जो सोशल लाइफ है इंसेक्ट के अंदर वो कोरिलेटेड है किससे, with parental life and parental care से, कि जो पेरेंट और यंग वन है उनके बीच में अच्छा एसोसिएशन होता है सोशल लाइफ के अंदर। जो कोरिलेशन है पेरेंटल केयर का और पेरेंट का वो ट्रू सोशल सोसाइटी में हमें देखने को मिलेगा। जो पेरेंटल केयर है वो काफ़ी एक्टिविटीज़ को इंक्लूड करता है, जैसे कि यंग वन को फूड प्रोवाइड करवाना, उनकी क्लीनिंग करना, यंग वन को फीड करना, क्वीन को फीड करना, अपने एग्स हैं उन्हें प्रॉपर चैम्बर में रखना और चैम्बर को समर के सीज़न में कूल रखना और जब विंटर आए तो एक दूसरे से चिपक के क्वीन को ठंड से बचाना। देन जो डिब्रीज़ हैं उन्हें और जो डेड बॉडीज़ हैं उन्हें अपने बी हाइव से बाहर निकालते रहना, उन्हें रिमूव करते रहना, उन अपने बी हाइव की प्रॉपर क्लीनिंग करना। तो ये सारी चीज़ें किस में आती हैं, ये आती हैं पेरेंटल केयर के अंदर। देन हम बात करें कोहेसिवनेस ऑफ कॉलोनी। अब ये कोहेसिवनेस ऑफ कॉलोनी क्या प्रॉपर्टी है कि डिवीज़न ऑफ लेबर या फिर separation of function require greater coordination for the group, must act as a single biological unit. की कोहेसिवनेस मतलब कि चिपक के रहना, एक कोहेसिव यूनिट की तरह रहना कि सब साथ साथ रहेंगे। तो जो एक बायोलॉजिकल यूनिट की तरह एक ग्रुप है वो बिहेव करता है, एक सोसाइटी है वो बिहेव करती है, क्योंकि उनके अंदर डिवीज़न ऑफ लेबर होता है, काम का बंटवारा होता है। जैसे जो क्वीन है वो अपना काम करेगी, देन जो ड्रोन है वो अपना काम करेंगे, जो वर्कर्स हैं उनके अंदर काम अलग-अलग बांटे हुए हैं वो अपने अपने फंक्शनिंग करेंगे। तो डिवीज़न ऑफ लेबर की वजह से यहाँ पर एक दूसरे के बीच में अच्छा कोऑर्डिनेशन होता है ग्रुप में। और ये जो कोऑर्डिनेशन चाहिए ये क्यों चाहिए, ताकि जो ग्रुप है वो एक सिंगल बायोलॉजिकल यूनिट की तरह बिहेव करे। जितने भी मेंबर होते हैं इंसेक्ट की सोसाइटी में वो आपस में एक दूसरे से इंटीग्रेटेड मैनर में या फिर कोहेसिव मैनर में मिलके रहेंगे जिसकी वजह से जो वेरियस कास्ट हैं जो कि स्ट्रक्चर में, फिजियोलॉजी में डिफ़र करती हैं, लेकिन वो एक दूसरे के बिना नहीं रह सकती, क्योंकि वो एक दूसरे पे डिपेंडेंट हैं अलग-अलग फंक्शन के लिए। एक कास्ट अपना फंक्शन करती है, दूसरी कास्ट अपना फंक्शन करती है, तो वो अपने फंक्शन को अपना अपना फंक्शन करेंगी, अपना अपना काम करेंगी। जैसे एक कास्ट है वो हनी को कनेक्ट, कलेक्ट करके लेके आएगी, दूसरा उस हनी को चैम्बर में डालने का काम करता है, हनी को प्रॉपर जो हाइव है उसमें रखने का काम करता है, हाइव की प्रोटेक्शन करते हैं, हाइव को क्लीन करते हैं, क्वीन की प्रोटेक्शन करते हैं, क्वीन को क्लीन करते हैं, क्वीन को खाना देते हैं और जो यंग वन है उनकी केयर करते हैं, नरी, नर, नर्स हनी भी है। तो इस तरीके से उनके स्ट्रक्चर अलग हैं, उनकी फिजियोलॉजी भी अलग है, लेकिन वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हैं अपने लाइफ को जीने के लिए। तो वो एक तरीके से एक सिंगल बायोलॉजिकल यूनिट की फॉर्म में रहेंगे और वो वर्क करते हैं कोऑपरेशन में विद म्यूचुअल बेनिफिट, कि आपस में उनको सबको एक दूसरे से बेनिफिट मिलता है। Different caste are bound together by chemical and physiological mechanism rather than their structure, कि स्ट्रक्चर के बजाय जो अलग-अलग कास्ट है वो एक दूसरे से केमिकल एंड फिजियोलॉजिकल मैकेनिज्म से जुड़ी हुई है। और जो सक्सेस है वो कॉलोनी की सक्सेस है, ना कि एक इंडिविजुअल की सक्सेस है। कि अगर ज़्यादा हनी कलेक्ट हुआ है तो यूँ नहीं कि इस इंडिविजुअल ने ज़्यादा हनी कलेक्ट किया है, नहीं, वो पूरी कॉलोनी की सक्सेस मानी जाती है। टर्माइट के अंदर अगर टर्माइट्स ने अपनी कॉलोनी को ज़्यादा फैलाया है, दूसरे जो उन पे अटैक करने वाले थे, इंट्रोड्यूड इंट्रूडर्स हैं, जो आउटसाइडर हैं, उनको मार भगाया है, तो यूँ नहीं कि एक इंडिविजुअल ने मार के भगाया है, वो पूरी कॉलोनी की सक्सेस होगी। देन हम बात करें नेक्स्ट की, जो इसकी जो प्रॉपर्टी है पॉलीमॉर्फिज्म या फिर कास्ट सिस्टम भी यहाँ देखने को मिलता है। अलग-अलग कास्ट में जो पूरी सोसाइटी है वो डिवाइडेड है। और ऐसा किस बेसिस पे है, क्या कौन इसका बेसिस बनाता है इस डिफरेंस का, जेनेटिक्स और न्यूट्रिशन की जो इनके जीन्स हैं वो, और इनका जो इन्हें फीड करवाया जाता है, जो न्यूट्रिशन जिस टाइप का इन्हें न्यूट्रिशन दिया जाता है, उसकी वजह से कॉलोनी के अंदर कास्ट सिस्टम या फिर पॉलीमॉर्फिज्म अलग-अलग तरीके की मॉर्फोलॉजिकल फॉर्म देखने को मिलती हैं। जो टिपिकल सोशल इंसेक्ट हैं उनके अंदर डिवीज़न ऑफ लेबर देखने को मिलेगा। जो मेंबर्स हैं वो एक दूसरे से, जैसे एक कास्ट दूसरे कास्ट से अलग होती है, वो उनके स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर है, फंक्शन है, बिहेवियर है। जैसे जो क्वीन है, ड्रोन है, वर्कर है, वो उनके माउथ पार्ट भी अलग होंगे, उनकी बॉडी साइज़ भी अलग होगी और जो उनका जेनेटिक कंपोजिशन है वो भी अलग होता है और वो अलग-अलग तरीके से बिहेवियर करती हैं। फंक्शन क्या है, जैसे फीडिंग का काम करना है, गार्डिंग का काम करना है, नर्स का काम करना है, रिप्रोडक्शन का काम करना है। तो काम के बेसिस पे, अपने स्ट्रक्चर के बेसिस पे और बिहेवियर के बेसिस पे अलग-अलग तरीके की कास्ट को डिज़ाइन किया गया है। और ये कास्ट एक दूसरे से डिफ़र करती हैं कि इनका जीन्स की कंपोजिशन अलग होती है। इनका जो जैसे जो मेल ड्रोन है वो पार्थिनोजेनेसिस से डेवलप होता है, वो हैप्लोइड होता है और उसका साइज़ है वो इंटरमीडिएट साइज़ का होता है। जबकि जो क्वीन है, क्वीन सबसे लार्जेस्ट साइज़ की मिलेगी, वो एग ले करेगी और बहुत साल तक ज़िंदा भी रहेगी। और जो वर्कर्स है, वर्कर्स सबसे छोटे मिलेंगे साइज़ में। तो इनके फंक्शन के बेसिस पे, बिहेवियर के बेसिस पे और इनके स्ट्रक्चर के बेसिस पे, डिवीज़न ऑफ लेबर के बेसिस पे इन्हें अलग-अलग कास्ट सिस्टम में डिवाइड किया गया है। प्रिंसिपल कास्ट कौन-कौन सी हैं? रिप्रोडक्टिव और स्टीराइल मेंबर्स। रिप्रोडक्टिव में किंग और क्वीन आ गए, स्टीराइल में वर्कर्स और सोल्जर्स आ गए। देन जो सोशल वास्प है, बीज हैं, एंट्स हैं, उनके अंदर सिर्फ जो वर्कर हैं वो स्टीराइल फीमेल ही हमें मिलेंगी कि जो वर्कर है वो कौन होंगे, वो स्टीराइल फीमेल होंगी। और जो टर्माइट है, वो जो हायर एंट्स हैं उनके अंदर वर्कर और सोल्जर दोनों ही स्टीराइल देखने को मिलते हैं। एक्स्ट्रा पॉपुलेशन ऑफ नेस्ट की हम बात करें कि जो टर्माइट्स हैं, एंट्स हैं, कि जो टू सोशल इंसेक्ट हैं, वो अपने सेम स्पीसीज़ के मेंबर को तो रखेंगे, लेकिन इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा पॉपुलेशन भी इनके जो हाइव है, जो इनका घर है, जो इनकी society है, उसके अंदर रहते हैं। कुछ को ये रखते हैं, कुछ को ज़बरदस्ती, जैसे कुछ हैं वो जो बाहर के आउटसाइडर है वो ज़बरदस्ती आके रहने लग जाते हैं। उन्हें आपस में कुछ सिम्बायोटिक एसोसिएशन में रहेंगे और कुछ सिर्फ फालतू के मेहमान आके बन के रहते हैं। जैसे कि कुछ क्रस्टेशियंस हैं, टर्माइट्स हैं, बीटल्स हैं, दूसरे इंसेक्ट हैं, ये एज एन गेस्ट और आउटसाइडर रहेंगे जो society है उसके अंदर। Are attracted by high temperature and surplus food of nest of ant and termite. और जो होस्ट हैं कौन है, एंट एंड टर्माइट है। और जो बाहर रहने वाले मेंबर है, बाहर से आए हैं, उन्हें गेस्ट या आउटसाइडर बोलते हैं। जैसे कि स्मॉल क्रस्टेशियन है, माइट्स हैं, बीटल्स हैं, दूसरे इंसेक्ट हैं। ये एंट एंड टर्माइट के जो उनका जो नेस्ट है उसके बहुत ज़्यादा फूड को देख के और उनके हाई टेम्परेचर को देख के अट्रैक्ट होंगे और उन्हें वहाँ पर अपने एनिमीज से भी प्रोटेक्शन मिलेगी और उन्हें भरपूर खाना भी मिलेगा। लेकिन जो ये स्मॉल क्रस्टेशियंस हैं, जो आउटसाइडर हैं, ये क्या काम करेंगे? ये नेस्ट के अंदर जो डेड बॉडीज़ हैं, जो डिब्रीज हैं, जो वेस्ट है, उसको फीड करके वहाँ से रिमूव करने का काम करें। तो ये नेस्ट को साफ़ करने का काम करेंगे और बदले में इन्हें खाना और एनिमी से प्रोटेक्शन मिलेगी। तो ये एक तरीके का सिम्बायोटिक एसोसिएशन है, पॉजिटिव पॉजिटिव रिलेशन है कि हनी बी को भी, एंट्स को भी, टर्माइट्स को भी यहाँ पर जो फ़ायदा है वो हुआ है, उसके साथ में जो आउटसाइडर हैं उनको भी फ़ायदा है। जो नेस्ट है वो साफ़ हो जाएगा, जितना भी वेस्ट है, डिब्रीज है, डेड बॉडीज़ है, वो रिमूव हो जाएंगी, बदले में आउटसाइडर को खाना एंड प्रोटेक्शन मिल जाएगी। इसके अलावा जो दूसरा है वो है स्लेव मेकिंग एंट। जो स्लेव मेकिंग एंट्स हैं वो क्या करती हैं, वो दूसरे एंट्स के एग को लेंगी, उन्हें नरिश करेंगी और फिर उन्हें स्लेव बना लेंगी कि ये दूसरे जो स्पीसीज़ की जो दूसरे स्पीसीज़ की जो चींटियां हैं उनके एग को चुराएंगी और फिर उन्हें अपना गुलाम बना लेंगी। Then thieves and intruders, ये क्या करते हैं कि जो सोशल इंसेक्ट है उनके खाने को और उनके बच्चों को चुराने का काम करते हैं, जैसे कि एटीमिल्स एंड सम बीटल्स। ये जो ब्रूड चैम्बर है, चींटियों का जो ब्रूड चैम्बर है उसके अंदर रहेंगे और वहाँ पर जो बीटल है उसका लार्वा चींटियों के लार्वे के ऊपर, लार्वा के ऊपर फीड करता है। एंट का जो लार्वा है उसके ऊपर फीड कौन करेगा? बीटल का लार्वा। अब जो दोनों बीटल के लार्वा और जो अडल्ट है वो कुछ ऐसे फेरोमोन को सीक्रेट करते हैं जिनकी वजह से जो एग्रेसिव टेंडेंसी है एंट की उसे प्लीज़ किया जा सके, उसे कम किया जा सके। अदरवाइज ऐसा कौन है जो कि बाहर के मेंबर को अपने घर में रखे और वो उन्हीं के बच्चों को खाए। तो ऐसा तब होगा जब ये ऐसे कुछ फिरोमोन को सीक्रेट करेंगे जिसकी वजह से जो चींटी का बिहेवियर है, जो उसका एग्रेसिव नेचर है वो बिल्कुल शांत हो जाए और वो उसे कुछ भी ना कहे। इसके अलावा जो प्रीडेटर इंसेक्ट हैं वो सोशल इंसेक्ट के ऊपर फीड करते हैं, जैसे कि स्टाइलोपोड्स। ये जो स्टाइलोपोड्स हैं ये वास्प एंड बीस के ऊपर अटैक करेंगे। तो ये कुछ एक्स्ट्रा पॉपुलेशन है नेस्ट की, जो कि कुछ तो चुराने के लिए, जैसे कुछ तो ज़बरदस्ती रहेंगे, कुछ को स्लेव बनाया जाता है, कुछ के साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन में रहा जाएगा। इसके अलावा एलेबरेट नेस्ट की बात करें तो जो सोशल इंसेक्ट है वो नेस्ट की फॉर्मेशन करते हैं और किस लिए करते हैं? अपनी प्रोटेक्शन के लिए, अपने यंग वन की प्रोटेक्शन के लिए, फूड को स्टोर करने के लिए, ब्रूड की मेंटेनेंस के लिए यहाँ पर नेस्ट की फॉर्मेशन की जाएगी। जैसे हनी बी है, हनी बी के नेस्ट को हम बी हाई बोलते हैं और उसमें अलग अलग पर्पज़ के लिए बहुत सारे चैम्बर बनाए जाते हैं। उनके जो चैम्बर हैं उसमें इस तरीके की ऐसी हेक्सागोनल सेल्स होती है और ऐसी बहुत सारी हेक्सागोनल सेल की शेप में पूरे चैम्बर बनते हैं और इसी तरीके से पूरा हाइव इस टाइप की हेक्सागोनल शेप की जो सेल्स हैं, जो चैम्बर्स हैं, उनसे ऐसे बना हुआ होगा। कभी आपने अगर हनी भी, हनी हाइव को देखा है तो वो इस तरीके का उसमें स्ट्रक्चर दिखता है। तो जो जितने भी सोशल इंसेक्ट हैं वो अपना घर बनाएँगे जिसे हम नेस्ट बोलते हैं, और जो वो नेस्ट है उसके अंदर अलग-अलग पर्पस के लिए अलग-अलग कंपार्टमेंट बनते हैं। Then जो लास्ट पॉइंट है वो है लार्ज पॉपुलेशन ऑफ कॉलोनी की जो इंसेक्ट है बहुत सारे जो इंडिविजुअल हैं, many individual of a species of a social insect live together in an integrated manner in a comparatively large group which is not gregarious. कि जो बहुत सारे इंडिविजुअल हैं एक स्पीसीज के सोशल इंसेक्ट के, वो आपस में एक दूसरे के साथ रहेंगे, एक लार्ज ग्रुप बनाएँगे, इन आपस में इंटरडिपेंडेंट मैनर में रहेंगे, इंटीग्रेटेड मैनर में रहेंगे, एक दूसरे के बेनिफिशियल के लिए, वेलफेयर के लिए काम करेंगे। और वो इसे हम ग्रीगेरियस एसोसिएशन नहीं बोलेंगे क्योंकि ये परमानेंट एसोसिएशन है, टेम्पररी एसोसिएशन नहीं है। जो टर्म है कॉलोनी वो कॉमनली अप्लाइड होती है कॉम्प्लेक्स सोसाइटी फॉर्म के लिए। Number of individual range from, हर एक कॉलोनी में नंबर ऑफ इंडिविजुअल है वो अलग-अलग होंगे। जैसे हनी बी के अंदर पैंतीस हज़ार से पचास हज़ार तक नंबर ऑफ इंडिविजुअल रहेंगे। एंट्स के अंदर थर्टी फाइव थाउजेंड से लेके सिक्स लाख तक हो सकते हैं। टर्माइट्स के अंदर बहुत सारे मिलियंस में जो मेंबर्स हैं वो मिल सकते हैं। और जो कॉलोनीज़ है वो किस टाइप की कॉलोनीज़ है, मैट्रियार्क टाइप की, मतलब कि जितने भी ऑफस्प्रिंग है वो एक सिंगल मदर के हैं और अदर जो स्पीसीज़ है मतलब सेम स्पीसीज़ के दूसरे मेंबर भी यहाँ पर कॉलोनीज़ में एक्सेप्ट नहीं किए जाते। जैसे एक हनी बी का जो हनी हाइव है उसमें दूसरे हनी हाइव की दोनों हैं तो हनी बी, लेकिन दूसरे हनी हाइव की बे मेंबर को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जाता। तो, तो जो ये है ये एक ट्रू सोशल सोसाइटी की फॉर्मेशन करते हैं, जो कि जैसे हम ह्यूमन तो क्या है कि दूसरे अगर बाहर से हमारी कंट्री में कोई दूसरी कंट्री के लोग आके रहते हैं तो हम उन्हें रख लेते हैं, लेकिन यहाँ पर एक नेस्ट के मेंबर दूसरे नेस्ट के मेंबर को, चाहे वो सेम कॉलोनी से सेम स्पीसीज से क्यों ना हो, वो उसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करते। और जो कॉलोनीज़ हैं वो मैट्री आर्क टाइप की कॉलोनी है कि जितने भी ऑफ स्प्रिंग है कॉलोनी के वो एक ही मदर के बच्चे हैं, वो एक ही मदर से सारे बच्चे पैदा हुए हैं। और जो कॉलोनी के मेंबर हैं उनके नंबर अलग-अलग कॉलोनी में वेरी करते हैं, अलग-अलग स्पीसीज़ की कॉलोनी में वेरी करेंगे और वो आपस में एक दूसरे से इंटीग्रेटेड मैनर में इंटरडिपेंडेंटली एक दूसरे से एसोसिएटेड होते हैं। Then हम बात करें देन हम बात करें comparison of human and insect societies की, तो हाँ पहले हम सिमिलैरिटीज़ देखेंगे कि human and insect societies में क्या सिमिलैरिटीज़ हैं। देन हम डिफरेंस की बात करेंगे कि दोनों में क्या डिफरेंस है। तो पहले हम सिमिलैरिटीज़ देखते हैं कि जो human की society है उसका origin as an district family की तरह हुआ था कि पहले शुरू शुरू में जो फीमेल है और उसके बच्चे ही रहा करते, अलग अलग ऐसे डिस्ट्रिक्ट फैमिलीज थी। लेकिन जैसे जैसे फाइलोजेनेटिकली जैसे जैसे evolution होता गया ये एक साथ society की फॉर्म में आने लगे। और जो insect की society है उनका भी जो ओरिजिन हुआ था वो डिस्ट्रिक्ट फैमिली की तरह हुआ था और फ्रीक्वेंट स्वार्मिंग की वजह से नई कॉलोनी की यहाँ पर फॉर्मेशन होने होती है। देन नेक्स्ट पॉइंट में अगर हम बात करें कि जो मैन है उसकी society में हेरिडिटी society है उसकी और ट्रेडिशनल है कि जो ट्रेडिशन है, कुछ परंपराएँ हैं और वो जो परंपराएँ हैं वो एक जनरेशन से अगली जनरेशन में पास ऑन की जाती हैं और ये मतलब अलग-अलग ट्रेडिशन होती है अलग-अलग society में। वैसे ही जो एंट्स की society है उसके अंदर भी अपने अपने ट्रेडिशन है और वो भी रियल एस्टेट का काम करते हैं, हंटिंग का काम करते हैं, ग्रा कि अपनी जो टेरिटरी है उसे बढ़ाने का काम करते हैं। वैसे ही जो मैन है वो कंस्ट्रक्ट करता है, यूज़ करता है टूल्स को। उसी तरीके से जो insect है जैसे कि इंडियन रेड ट्री एंट्स हैं वो अपने लार्वा को यूज़ करेंगी, जो लार्वा का सिल्क है उसे यूज़ करती हैं जो लीव्स हैं उन्हें आपस में एक दूसरे से सिलने के लिए। देन जो मैन है वो एनिमल को पालता है और जो एंट्स हैं वो एफिड्स को पालती हैं। मैन है उसके पास लैंग्वेज है, बीज एंड एंट्स के पास भी अपनी लैंग्वेज है डांस और फेरोमोन्स की फॉर्म में। तो ये हैं similarities between human and insect society की। फिर हम बात करें क्या क्या डिफरेंस है, तो डिफरेंस किसकी वजह से है, यहाँ पर अलग अलग रिक्वायरमेंट होने की वजह से कि जो human है उसकी society की अलग रिक्वायरमेंट है और जो insect है उनकी society की अलग रिक्वायरमेंट है। तो जो अलग अलग रिक्वायरमेंट है उसकी वजह से ही, अलग अलग नीड्स की वजह से यहाँ पर अलग अलग तरीके से दोनों का evolution हुआ कि जो मैन है वो इवोल्व की उसने लर्निंग और एब्स्ट्रैक्ट इंटेलिजेंस की प्रॉपर्टी, और जो insect हैं उन्होंने अलग अलग तरीके के कास्ट सिस्टम को और हर एक जो उनकी ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग अलग अलग तरीके के कास्ट सिस्टम को डेवलप किया। मैन की society है वो फ्लेक्सिबल society है, जबकि insect की society है वो कैसी है, रिजिड है। कैसे कि हम, जैसे अभी मैंने एग्जांपल दिया था कि हम तो अपनी कंट्री में दूसरी कंट्री के लोगों को रख लेते हैं, लेकिन जो एक हाइव है वो सेम स्पीसीज़ के दूसरे हाइव के मेंबर को भी अपनी सोसाइटी में आने नहीं देता, वो उसे मार भगाता है। दूसरा, human की society के अंदर जो सक्सेस है वो दोनों तरीके से मेज़र की जाती है, वो इंडिविजुअल की सक्सेस भी होती है और कम्युनिटी की सक्सेस भी होती है। लेकिन जो इंसेक्ट की society है उसके अंदर सक्सेस सिर्फ और सिर्फ कॉलोनी की होती है, इंडिविजुअल की कोई सक्सेस नहीं होती। तो सक्सेस के बेसिस पे human की society, insect की society अलग है और इनकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है, मैन की जो society है वो फ्लेक्सिबल है, insect की society है वो काफ़ी रिजिड society है और दोनों की नीड्स के अकॉर्डिंग, इनकी जो बेसिक रिक्वायरमेंट है उनके अकॉर्डिंग इनके अंदर डिफरेंस हमें देखने को मिले हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने जो सोशल लाइफ है इंसेक्ट की उनके बारे में पढ़ी, इनके जैसे एक एक करेक्टरिस्टिक को अच्छे से एक्सप्लेन किया है, एग्जाम्पल लेके पूरा एक्सप्लेन किया है हर एक करेक्टरिस्टिक को। Then हमने इनका ग्रेडेशन बात की, कंपैरिजन की बात की, ग्रेडेशन में solitary, sub social, true social insects के बारे में बात की है। Then evolution कैसे हुआ है, कौन कौन से ऑर्डर है इंसेक्टा के जिसके अंदर ट्रू social societies देखने को मिलती हैं, सोशल इंसेक्ट की प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, ग्रीगेरियस इंसेक्ट क्या होते हैं, सोलिटरी इंसेक्ट क्या होते हैं। इसके अलावा सोशल बिहेवियर है उसकी डेफिनेशन की बात की है कि जो सोशल लाइफ है इंसेक्ट के अंदर वो किस तरीके से डेवलप हुई, उसकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, ये करेक्टरिस्टिक है, ये सारी हमने यहाँ पर इस वीडियो के अंदर बात की है। I hope ये वाली वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रही होगी। Thank you for watching my videos. Keep watching.